नमस्कार आप देखने टीवी नाइन मध्यप्रदेश 36 गड़ मैं हूँ आपके साथ अनुभा सिंग सिर्फ इशारों में होती मुहबबत अगर इन अलफाजों को खुपसूरती कौन देता बस पत्थर बनके रह जाता ताज महल अगर इश्क इसे अपनी पहचान न देता कहते हैं मुहबबत की कोई कीमत नहीं होती जब इश्क का जादू चलता है सहरा में फूल खिल जाता है जब कोई दिवाना मचलता है तब नया ताज महल बन जाता है ताज महल को आज भी मुहबत की अधुत निशानी माना जाता है आप सब आगरा के ताज महल के बारे में तो जानते होंगे जो मुगल समराट शाजहा ने अपनी बेगम मुम ताज महल के याद में बनवाया था लेकिन क्या आपको पता है दूसरा ताज महल मद्यप्रदेश में है जी हाँ मद्यप्रदेश के बुरहानपूर जिले में भी एक ताज महल है बुरहानपूर में बना ये ताज महल अपने आपने अनोखा है क्योंकि इसे किसी शाज जहान नहीं इसे आनंद प्रकाश चौकसे नाम के आदमी ने अपनी पत्नी मंजूशा चौकसे को गिफ्ट में ये ताजमहल बनवा कर दिया हो बहु आगरा के ताजमहल की तर्ज पर बना बुरहानपूर का ताजमहल भी किसी महवबत की निशानी से कम नहीं उन्होंने अपने पत्नी से किया वादा पूरा करनी के लिए इसको बनाया इससे देखने के लिए बड़ी संख्या में लोग आते हैं बता दे बुरहानपूर का ये ताजमहल आकार में आगरा के ताजमहल से काफी छोटा है लेकिन उतना ही भव्वे और आकरशक है बुरहानपूर का ये ताजमहल बाहर से जितना खूबसूरत दिखता है अंदर से भी उतना ही लाजवाब है इसमें एक बड़ा हॉल है इसके अलावा दो बेडरूम नीचे और दो बेडरूम उपर बने हुए हैं इसमें किचन, लाइब्रेरी और मेडिटेशन रूम भी बनाया गया है पूछते हैं वह शहर क्यों फेमस है तो उनको पुराने इतिहास की जलक दिखाने के परपस से वह हमारा चार बेडरूम का घर है जो ताजमहल की शकल में है और उसमें रहने का एक जैसा घर होता है वैसा अंदर से घर है बाहर से वह ताजमहल का वन थर्ड है ताजमहल में जो भी डाइमेंशन मीटर में है वो इसमें फिट में दिये होता है तो घर में रहना है तो पत्नी कोई गिफ्ट देंगे और किसको गिफ्ट दे सकते ना आग्रा में अस्थित असली ताज महल से आकार में ये लगवक तीन गुना छोटा है बतादे मुगल समराट शाजहां ने मुम्ताज महल की याद में आग्रा में जो ताज महल बनवाया था वो दुनिया के साथ अजूवों में से एक है MP का बुर्हानपूर भी शाजहां और मुम्ताज के प्रेम की कभी न कभी मरने वाली यादों को अपने अंदर समेटे हुए है मद्यप्रदेश और 36 गट से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहे हैं TV9 मद्यप्रदेश 36 गट साथ ही हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना न भोलें हुआ हुआ है